हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम बात करेंगे प्राचीन यूनान की। प्राचीन यूनान का पहला पार्ट मैं पहले ही करवा चुका हूं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम सेकंड पार्ट को कवर करेंगे। फर्स्ट पार्ट के अंदर में हमने आरंभिक यूनानी सभ्यताओं के बारे में पढ़ा था, जिसके अंदर में हमने तीन तरह की सभ्यताओं को कवर किया था, जिसमें हमने बात किया था मीनोआई सभ्यता के बारे में, माइसीनियाई सभ्यता के बारे में और अंधकार युग के बारे में। अंधकार युग की समाप्ति के बाद यहाँ पे पुरातन और क्लासिकी युग की शुरुआत हो जाती है, जिसको आज की इस वीडियो के अंदर में हम कवर करने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं आज के टॉपिक को, पुरातन और क्लासिकी युग को। देखो, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ के क्वेश्चन भी पता होने चाहिए कि किस तरह के क्वेश्चंस आज की इस वीडियो के अंदर में हमें कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे चार तरह के क्वेश्चन आज की इस वीडियो के अंदर में बन के आते हैं, जो अक्सर एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, पहला क्वेश्चन आपका बनकर आएगा पुरातन और क्लासिकी युग क्या है उसके बारे में। ठीक है, पुरातन और क्लासिकी युग है क्या, उसके अंदर में किस तरह के चेंजेस हुए, क्या इंपैक्ट पड़ा लोगों के ऊपर में, ठीक है, पूरे टाइम पीरियड के अंदर में क्या क्या चीज़ें हुई, उसके ऊपर में क्वेश्चन बनकर आता है। कई बार यहाँ पे इंडिविजुअली भी क्वेश्चन बनता है कि पुरातन युग को समझाइए या फिर क्लासिकी युग को समझाइए। दोनों अलग अलग टाइम पीरियड के अंदर में चीज़ें हुई, दोनों अलग अलग युग है, ठीक है, तो इसके बेसिस पे भी क्वेश्चन बनता है, तो आपको उसके हिसाब से भी स्टडी करना है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप कह सकते हो, संप्रभात वर्ग जो था आपका, ठीक है, और किसान वर्ग जो था, संप्रभात और किसान वर्ग के बीच में जो संघर्ष हुआ, आपस में जो टकराव हुआ, उसके बीच की स्थिति किस प्रकार की थी, किस कारण से टकराव हुआ, क्या कारण था, कैसे पूरा वो जो पूरा सिनेरियो किस तरह से बना, वो सारा कुछ यहाँ पे आ जाता है। संप्रभात वर्ग और किसान वर्ग के बीच के संघर्ष की स्थिति को पूछता है यहाँ पे क्वेश्चन में। तीसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन आप कह सकते हो यहाँ पे दास प्रथा को लेकर, ठीक है, यूनान के अंदर में दास प्रथा विकसित हुई, ठीक है, दास प्रथा किस प्रकार से ग्रो कर रही थी यूनान के अंदर में, क्या रोल था उत्पादन के अंदर में दास प्रथा का क्या रोल था, अर्थव्यवस्था को लेकर दास प्रथा का क्या रोल था, ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी बनकर आते हैं। तो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो के अंदर में कवर करने की कोशिश करनी है। साथ साथ में एक चौथा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो भी है, यहाँ पे आ जाता है यूनानी दार्शनिकों का क्वेश्चन, ठीक है, जो भी यूनानी दार्शनिक थे ना, जो विचारक थे, इतिहासकार थे, ठीक है, तो वो किस प्रकार से सोचते थे, यूनान के लिए उन्होंने क्या सोचा, यूनान के विकास में किस तरह से उनकी भागीदारी रही, ठीक है, तो ये क्वेश्चन एक बनकर आता है। चौथा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो हम कोशिश करेंगे कि इन चारों क्वेश्चनों का आंसर इस वीडियो के अंदर में मिले। अच्छी खासी बड़ी सी पीडीएफ मैंने बनाई है, सारा बुक में से ही उठाया है, तो आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होगा पॉइंट्स को रिलेट करने में। अपने बुक से, अपनी बुक को खोल कर बैठो, सारा पॉइंट आपको रिलेट होता हुआ चला जाएगा, तो ईजी रहेगा आपके लिए। और यहाँ पे अगर आपको पीडीएफ चाहिए ये, और या फिर आपके फर्स्ट पार्ट का पीडीएफ चाहिए, ठीक है, तो आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे मैं दे दूंगा।
इवन जो पहले का अगर आप कंपेयर करोगे ना, जो The E Nub की पहले की वीडियोस थी, तो उसके अंदर में हम पीडीएफ के बेसिस पे नहीं पढ़ाते, तो नॉर्मली बुक को एनालाइज करके आपको समझाते थे कि बुक के अंदर में ये चीज़ें हैं। पर हमने बुक में से पॉइंट्स उठा रहे हैं, पॉइंट्स के बेसिस पे एक पीडीएफ बना रहे हैं, प्रॉपर आपके लिए नोट्स बना रहे हैं और उसके बेसिस पे हम वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये MA History का जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट है उनके कारण से ये करना पड़ रहा है, जिससे नया अट्रैक्टिव लगे और हम उसको करवा सके, अच्छे से समझा सके, अपने पॉइंट्स को रख सके, अच्छे से क्लियर कर सके। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम मेहनत करें तो आप भी हमारे लिए मेहनत कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हमारे वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुँचाए, जिससे हमें भी मोटिवेशन हो और हम भी अच्छे से मेहनत कर सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं आज के हमारे टॉपिक को, पुरातन और क्लासिकी युग। अंधकार युग के बाद यहाँ पे यूनान के अंदर में पुराना युग का शुरुआत हो जाता है, जिसको हम पुरातन युग भी कहते हैं। इसका जो टाइम पीरियड देखोगे, पूरा टाइम पीरियड अगर आप लेके चलो तो पुरातन युग का जो टाइम पीरियड रहता है 800 से लेकर 500 ईसा पूर्व का बीच का टाइम पीरियड रहता है। पुरातन युग कब तक चलता है? 800 से लेकर 500 के बीच का टाइम पीरियड। और उसके बाद का जो युग होता है उसको हम क्लासिकी यूनानी सभ्यता के तौर पे जानते हैं, क्लासिकी युग या क्लासिकी यूनानी सभ्यता। ठीक है, इसका जो टाइम पीरियड रहता है 500 से लेकर 338 ईसा पूर्व के बीच का टाइम पीरियड रहता है, जिसको क्लासिकी युग के नाम से जाना जाता है। इस युग के अंदर में बहुत सारे परिवर्तन, महत्वपूर्ण परिवर्तन देखने के लिए मिलते हैं। पुरातन युग में 500 से 800 ईसा पूर्व का जो काल था उसके अंदर में क्या परिवर्तन देखने के लिए मिला, तो भूपति, अभिजात वर्ग और किसानों के बीच में टकराव हुआ। ठीक है, इस पुरातन काल के अंदर में ही यहाँ पे भूपति, जो बड़े बड़े जो जमीन वाले थे, अभिजात वर्ग था, किसान था, उसके बीच में यहाँ पे संघर्ष की स्थिति बनती है। पर वहीं पर आगे आप बात करो 800 से लेकर 600 ईसा पूर्व के बीच का जो टाइम पीरियड है उसके बीच में भूपति अभिजात वर्ग जो थे, भूमि और यूनानी राज्यों के राजनीतिक ढांचों का अधिकार कायम कर लिया था। ठीक है, जिसमें छोटे छोटे किसानों को समस्या का सामना करना पड़ा। मतलब 800 से लेकर 600 ईसा पूर्व के बीच का जो टाइम पीरियड था, जो बड़े बड़े अधिपति लोग थे, भूम भूमिपति लोग थे, उन्होंने राजनीतिक मतलब यूनानी राज्यों के राजनीतिक ढांचों पर अधिकार किया, भूमि पर कब्जा किया, जिसके कारण से जो छोटे छोटे किसान थे उनको संघर्ष की स्थिति का सामना करना पड़ा, उनको समस्याओं का सामना करना पड़ा। ठीक है, भुखमरी जैसे चीज़ें उनको फेस करनी पड़ी। ठीक है, जिसके बाद यहाँ पर किसानों का, छोटे छोटे किसान जो थे वो अभिजात वर्ग के खिलाफ विद्रोह का आगाज करते हैं और यहाँ पे विद्रोह देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, 600 ईसा पूर्व तक आते आते संकट की स्थिति में पहुंच चुका था पूरा ये। ठीक है, अभिजात वर्ग को सोचने पर मजबूर होना पड़ा कि किसानों के लिए कुछ किया जाना चाहिए और उनकी समृद्धि बची रहे, इसके लिए हमें कुछ स्टेप लिया जाना चाहिए, ये स्थिति बन जाती है। मतलब क्या, यूनान के अंदर में जैसे जो पूरा टाइम पीरियड चल रहा है 800 से शुरू हुआ, 600 तक आते आते क्या हुआ, 800 से 600, 600 तक आते आते अभिजात वर्ग बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन चुका था। जो बड़े बड़े अधिपति लोग थे वो भूमि पे कब्जा करने लगे, नए नए रूल रेगुलेशन लेकर आने लगे, जिसके कारण से जो छोटे किसान थे उनको सफ़र करना पड़ा। बड़े किसान तो भूपति के तौर पे जाने गए जिनको जिनके पास राइट्स था, पर छोटे किसान थे वो उनको सफ़र करना पड़ा, जो मजदूर थे उनको सफ़र करना पड़ा, जिसके बाद वो विद्रोह करने लगते हैं। मजदूर जो होते हैं मजबूर होकर वहाँ पे आ, मतलब हार मानकर एक तरह से विद्रोह का आगाज़ करते हैं और विद्रोह का मेन कारण क्या रहता है कि यार हम अपने जीवन व्यापन को कर सके, अपनी जो समृद्धि है जितना बचा हुआ उसको बचा सके और आगे हम लड़ सके, आगे के लिए रख सके, ठीक है। इस तरह का विद्रोह रहता है, जिसके बाद ये परिणाम रहता है कि किसानों के लिए कुछ सुधार करने पड़ जाते हैं अभिजात वर्गों को, और किसानों को कुछ रियायतें देनी पड़ जाती हैं। रियायतें किस प्रकार की थी, उनको एक इस तरह का ट्रैप बना लिया गया था उनके द्वारा, जिसमें किसानों को कर्जे के जाल में फंसाया जाता था, ठीक है। आज भी अगर आप न्यूज़ देखते होगे तो आपको पता चलता होगा कि किसी किसान के ऊपर इतना कर्जा है, उसने फांसी लगा लिया, ये कर लिया। तो क्या है, हम जो गवर्नमेंट है या फिर लोग हैं, उन्होंने एक ऐसा जाल बुन दिया है किसानों के इर्द गिर्द, जबकि किसान एक तरह से भगवान के समान है आज के समय में, ठीक है। भगवान धरती पे दो ही है, जिसने आपको जन्म दिया, ठीक है, जिसने आपको बनाया है, ठीक है, who who is the maker of your, ठीक है, आपकी माँ, और दूसरा भगवान वो है जो आपको खिला रहा है। तो खिला कौन रहा है? आपके पिताजी भले ही कमा कर ला रहे हो, पर वो जो अनाज है कौन बना रहा है? किसान बना रहा है, ठीक है। तो वो भगवान के तौर पे उसको भी देखना चाहिए, मतलब मेरी ये थिंकिंग है। तो यहाँ पे क्या है कि वो चीज़ें तो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे किसानों के साथ में क्या होता है, कुछ रियायतें देने का अनाउंस किया जाता है कि चलो हम आपके अंदर सुधार कर रहे हैं, रियायतें देंगे। तो किस तरह का सुधार किया जाता है और जो भी ये सुधार करने का एक्शन लिया जाता है कि हम सुधार करेंगे, इस तरह के सुधार यूनान के बाकी जगहों पर भी देखने के लिए मिल जाता है। इस तरह का सेम सुधार आपको एथेस के अंदर में भी मिल जाएगा, सपाटा के अंदर में भी मिल जाएगा, ठीक है। जो एथेस और अन्य राज्यों से मिलने वाले प्रमाणों के आधार पर यह भी कहा जा सकता है कि पाँच सौ चौरानवे ईसा पूर्व में एथेस में एक जैसे परिवर्तन हो रहे थे। जो बाकी राज्यों में सुधार किए गए, यहाँ पर भी उस तरह के सुधार देखने के लिए मिल जाते हैं। अब देखो सुधार के अंदर में क्या था, एथेस में इस सुधारों को लागू करने के लिए सोलन नामक एक पंच की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। जो भी सुधार होगा ना उसको लागू करने के लिए एक सोलन नाम के व्यक्ति की नियुक्ति की गई, सोलोन, सोलोन, ठीक है, याद रखना, सोलोन नाम के व्यक्ति की नियुक्ति की जाती है, जिसको पंच के समान माना जाता है। आज हमारे यहाँ पे सरपंच होता है ना, सरपंच जो गाँव गाँव के मुखिया सरपंच बनते हैं, तो उसी तरह का एक पद था जिसको सोलन कहा जाता था, पंच के तौर पे उसको उपाधि दी गई, ठीक है। ये एक व्यापक अधिकार दिया गया इसको, ठीक है। सोलोन ने किसानों से ऋण मुक्ति के लिए कहा गया, ठीक है। सोलोन ने किसानों को ऋण मुक्त किया, जो भी उनके ऊपर कर्जा था उसको माफ किया। एथेस वासियों को मुक्त किसानों का ऋण भुगतान करने में असमर्थ होते थे तो उन्हें बंधुआ या गुलाम नहीं बनाया जा सकता था। यहाँ पे एक रूल ये भी था कि अगर मान लो किसान है जो भी जिसने कर्जा लिया, अगर वो अपना ऋण नहीं चुका पा रहा है तो उसको क्या बनाया जाता था, बंधुआ मजदूर या बनाया जाता था या फिर उसको गुलाम बनाया जा सकता था। पर यहाँ पे जब सोलोन की सो, सोलोन को नियुक्त किया जाता है उसके बाद यहाँ पे ऋण के साथ साथ में ये भी कहा जाता है कि अगर कोई चुका नहीं पा रहा है, असमर्थ है, तो उसको बंधुआ या गुलाम नहीं बनाया जा सकता, ये माना जाता था। किसानों पर उस समय कर्ज था और वो भी माफ़ कर दिया गया, जो भी उस समय का टाइम पे जो भी जितने भी कर्ज थे उसको माफ़ किया गया। सोलोन के इन सुधारों के बाद छह दशकों में स्वाभाविक रूप से एथेंस में आंदोलन शुरू हो गए, ठीक है। नए नए तरह के आंदोलन देखने के लिए मिलते हैं और हर वर्ग के अंदर में एक तरह से आक्रोश देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे सिर्फ सोलोन के सुधार के बाद एथेंस के अंदर में ही नहीं, जो आसपास के बाकी राज्य थे वो भी सुधार चाहते थे और सुधार को इसी, क्योंकि इसी तरह के सुधार चाहते थे और उनके राज्यों में भी आंदोलन शुरू हो जाते हैं और अलग अलग ढंग से। कई जगह पे क्या था कि जो भी इम्प्लीमेंट किए गए थे आधे अधूरे ढंग से इम्प्लीमेंट किए गए थे, अब बाकी जगहों पे सही से इम्प्लीमेंट हुए तो उसको देखकर भी वहाँ पे संघर्ष जैसी स्थिति बनती है जहाँ पे वो विद्रोह करना शुरू करते हैं। और विद्रोह का सीधा टारगेट क्या था कि अभिजात वर्ग, जो जो भूपति थे, बड़े लोग अभिजात वर्ग थे, उनको सीधा वो टारगेट किया जा रहा था, ठीक है, जिसके बाद इस तरह की जो सुधार था वो शुरू किया गया, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे तानाशाही व्यवस्था की हम बात करते हैं। यहाँ पे आपने समझा किसानों की स्थिति किस प्रकार की थी, क्या चीज़ें बनी, किस तरह से किसानों की स्थिति में सुधार आया। अब हम बात करते हैं तानाशाही व्यवस्था का। अब देखो एक मतलब जो ये सारा कुछ चल रहा था, अंत पश्चात क्या होता है, राजनीतिक सत्ताओं में पलट होता है, उलट पलट किया जाता है यहाँ पर, और अपने अपने राज्यों के अंदर में तानाशाही व्यवस्था स्थापित कर ली जाती है। जैसे क्या था पहले, कोई यूनान के अंदर में, यूनान की अगर आप बात करो, यूनान के अंदर में सबसे बड़े बड़े दार्शनिक हुए, ठीक है, बहुत सारे अभिजात वर्ग पैदा हुए, मतलब एक मतलब ना पूरा अच्छा था, मतलब पूरा एक तरह से मान लो पूरा इकोनॉमिकली ग्रो ग्लोबली बहुत अच्छा उसका मतलब डोमिनेशन था उसका पूरे वर्ल्ड के अंदर में यूनान का, ठीक है। आपने कई सारी मूवियाँ सपाटा, ठीक है, और एथेंस के बारे में आपने पढ़ा होगा, मतलब हजारों मूवियाँ देखी होंगी जिसके अंदर में इनका जिक्र किया जाता है। जो आपके राजनीति, father of the politics, father of the history, सारे वहीं से निकल कर आते हैं, ठीक है। एथेंस, सपाटा, यूनान, रोमन, इन सबसे ही निकल कर आते हैं, इसके अलावा कहीं से नहीं आते हैं, पर वो पूरी तरह से विकसित नहीं हो सके, ठीक है। यूनान कभी भी एक साम्राज्य के तौर पर, एक राज्य के तौर पर, एक राजनीतिक क्षेत्रीय आधार पर कभी भी वो विकसित नहीं हो सका। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था कि वहाँ पर जो स्थिति थी वो एक प्रॉपर स्थिति नहीं थी कि राज्य जैसी स्थिति है, साम्राज्य जैसी स्थिति है, उस तरह की स्थिति कभी बन नहीं सकी, जिसके कारण से ये चीज़ें होती हैं। अब जो भी अभिजात वर्ग था या जो भी वहाँ पे जिसको नियुक्त किया गया कि आप इस चीज़ को लीड करोगे, वो क्या किया, अपने अपने राज्य में तानाशाही व्यवस्था स्थापित कर लेता है और अपने आप को तानाशाही घोषित कर देता है। इसी में एथेंस के अंदर में पेसिसिस्ट करके एक व्यक्ति होते हैं जो अपनी सत्ता पलट देता है और वहाँ पे तानाशाही घोषित कर देता है और अपने आप को शहर का सर्वोच्च शासक बना देता है। देखो यहाँ पे थोड़े नाम अजीब अजीब से हैं, तो अगर कहीं पे मेरे बोलने में दिक्कत हो रही है तो उसको अंडरस्टैंड करना, आप जो पीडीएफ है उससे अच्छे से समझना और क्या लिखा है आप अपने हिसाब से भी उसको लेके चलना, ठीक है। यहाँ पे आगे मैं बात करूँ तो किस प्रकार से नए सरकार का शासन व्यवस्था कायम होने लगी, ये देखा जाने लगा कि नए सरकार एकदम अलग तरीके का गवर्नमेंट बनने लगी, क्योंकि तानाशाही व्यवस्था के अंदर में उसने सरकार का पूरा तख्ता पलट किया, नए गवर्नमेंट का वहाँ पे इस्टेब्लिश किया, सरकार शासन व्यवस्था पूरी तरह से अलग कायम होने लगी, नई शासन व्यवस्था कायम होने लगी। समकालीन इन इतिहास के अंदर में इतिहासकारों के द्वारा उसको तानाशाही का नाम दिया गया, जो पूरी व्यवस्था थी इसको तानाशाही व्यवस्था कहा गया, ठीक है, डिक्टेटरशिप जिसे हम बोलते हैं। आगे मैं बात करूँ तो यूनानी तानाशाही को एक ऐसे वर्ग का समर्थन प्राप्त था जिससे जनता, खासतौर पर गरीब किसान, उसके पास व्यापार से कमाया गया धन तो था परंतु राजनीतिक सत्ता में कोई भागीदारी नहीं थी। आपने आज भी इंडिया के अंदर में देखा होगा बहुत सारे अमीर लोग होते हैं, बहुत सारे अमीर लोग, ठीक है, वो डायरेक्टली तो पॉलिटिक्स में नहीं होते हैं पर इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है पॉलिटिक्स के अंदर में, ठीक है, उनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है पॉलिटिक्स के अंदर में। मैंने बहुत सारी मूवीज़ के अंदर में देखा है कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है, मैंने मैं रियलिटी नहीं कहना चाहता बट आप भली बात ही जानते हो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है, वो नेताओं को पैसे देते हैं कि यार मैं तुम्हारी पार्टी को फंड दे रहा हूँ, पार्टी को इतना पैसा दे रहा हूँ, आप ना ये काम करना, आप जीतो, आप जीत गए तो फिर मेरा ये काम करवा देना। तो इस तरह का आपको देखने के लिए मिल जाता है। और वो जो टीवी में दिखा रहा है ना, जो फिल्मों में दिखा रहा है ना, वो ऐसा नहीं है कि मनगढ़ंत उसने अपने आप ही बना लिया, वो रियलिटी है, ठीक है, वो रियलिटी को ही वहाँ पे प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी यूनान के अंदर में भी देखा गया, जब तानाशाही व्यवस्था आया तो तानाशाही व्यवस्था के अंदर में किसान तो समर्थन कर नहीं रहे थे, भैया किसानों का तो अधिकार का हनन ही हो रहा है ना, तो उनको एक ऐसे वर्ग का समर्थन प्राप्त था जो राजनीतिक सत्ता में तो डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर रहा था, पर पूरा सत्ता उसी के हाथ में थी होती थी, ये माना जाता था, क्योंकि उसके पास धन होता था और वो धन व्यापार के बेसिस पे ही पूरे सत्ता को कंट्रोल करता था, ठीक है। वो 527 में पेसिसिस्ट करके जो व्यक्ति था जो तानाशाही व्यवस्था लाया, उसकी मृत्यु हो जाती है और उसकी जगह पे उसका पुत्र हिप्सिस हिपिस हिप हिप हिपियास करके बनता है, इसका पुत्र बनता है हिपियास, शासक बन जाता है। एक तरह से अनुवांशिक शासक था राजवंशी आधार पर, जिसके अंदर में राजा का बेटा ही यहाँ पर वो बनता है। तानाशाही शासक को राजवंशी शासक के बदले जाने पर आ, मतलब तानाशाही व्यवस्था के अंदर में क्या होता है, एक मरा फिर दूसरा आएगा, पर वहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही वो मरा उसका बेटा बन गया। तो यहाँ पे बोला कि यार आपने तानाशाही व्यवस्था को राजवंशीय शासक कैसे बदल दिया, ठीक है, जिसके कारण से लोगों के अंदर में असंतोष हो गया। अगर इसके मरने के बाद कोई दूसरा व्यक्ति इसको हटाकर दूसरा व्यक्ति बनता रह जाता शायद असंतोष नहीं होता, पर यहाँ पे असंतोष हुआ और उसके कारण से 510 के अंदर में, 510 ईसा पूर्व के अंदर में हिप्टस हि, हिप्टस पासिस करके जो था, यहाँ पे देखो यहाँ पे अलग नाम है, यहाँ पे अलग नाम है, तो एक बार ना रीचेक जरूर कर लेना, शायद मेरे से कहीं गलती हुआ होगा, ठीक है, कि क्या नाम है आपको जिसे पता चले। उसको हटा दिया जाता है और यूनान के अंदर में जो यूनान की तिथि के अनुसार क्लासिकी युग की यहाँ पे जनता की शुरुआत हो जाती है। जैसे ही यहाँ पे तानाशाही व्यवस्था खत्म हुआ, यहाँ पे पुरातन युग भी आपका खत्म हुआ और यहाँ से आपका क्लासिकी युग शुरुआत हो जाता है, ठीक है। तो इससे ऊपर आपने जो पढ़ा ना, ये यहाँ पर आपका पुरातन युग था। पुरातन युग के अंदर में आपने क्या देखा पूरा, कि किस प्रकार से जनता के अंदर में आक्रोश बढ़ा, किस प्रकार से जनता जागरूक हुई, किस प्रकार से किसान अपने संघर्ष के लिए लड़ा, किस प्रकार से सोलोन की नियुक्ति की गई थी, ठीक है, सोलोन ने किस प्रकार के अधिकारों की मांग करी, किस प्रकार के अधिकार दिए गए, किसानों को कैसे माफ़ किया गया, ठीक है, एथेंस के साथ साथ बाकी जगहों पे भी किस तरह की डिमांड उठी, ठीक है, उसके बाद में उन सब चीज़ों को देखते हुए किस तरह से तानाशाही व्यवस्था का शुरुआत हो जाता है, इन सब के बारे में आपने पढ़ा। अब उसके बाद जैसे ही यहाँ पे तानाशाही व्यवस्था खत्म होता है, उसके बाद यहाँ पे क्लासिकी युग की शुरुआत हो जाती है, क्लासिक यूनानी क्लासिकी सभ्यता की शुरुआत हो जाती है।
अभिजात वर्ग अपने संबंधियों के ही अनुवांशिक आधार पर कार्यकारी, न्यायिक और सैनिक पदों पर नियुक्त करते थे। जो अभिजात वर्ग था, जो बड़े लोग थे, वो क्या करते थे, जो अगर कोई एक पोस्ट पे है तो जो भी उनके भाई भतीजे हैं या फिर उनका बेटा है, अनुवांशिक आधार पर कोई भी कार्यकारी व्यवस्था हो, न्यायिक पद्धति हो, सैनिक पद हो, उन पे उन्हीं लोगों को नियुक्त करते थे, किसी और को नियुक्त नहीं करते थे, नियुक्त नहीं करने देते थे। एक प्रकार से तानाशाही व्यवस्था जैसा ही था। इसलिए पुरातन युग में यूनानी राज्यों की सत्ता जो थी कुलीन तंत्रीय व्यवस्था कहा जाता था। पुरातन युग के अंदर में माना गया कुलीन तंत्र व्यवस्था मतलब क्या, सब उसके अंदर में एक अभिजात वर्ग के अंदर में ही है, कुलीन तंत्र के अंदर में ही है और उसी का बंदा ही बैठेगा, ठीक है, एक पोस्ट पे उसी का बंदा बैठेगा, मतलब एक बंदा जो बैठा हुआ है कुलीन तंत्र पे, ठीक है, उसी का सिस्टम चल रहा है पूरा, उसी को लाया जा रहा है, बार बार उसी के घर के बंदों को लाया जा रहा है। ये उसके घर के बंदे को नहीं लाया जा रहा तो उसके कास्ट का, उसके सिस्टम का, उसके लोगों को ही लाया जा रहा है, उसके पसंद के लोगों को लाया जा रहा है, दूसरे को मौका नहीं मिल रहा है। तो पुरातन युग के अंदर में कुलीन तंत्रीय व्यवस्था के तौर पे भी उसको जाना जाता है कि जहाँ पे पूरी व्यवस्था समाज के अंदर में कुलीन तंत्र का ही बोलबाला था। तानाशाही शासन व्यवस्था में कुलीन तंत्रीय व्यवस्था को नाश किया गया। जब तानाशाही व्यवस्था आता है तो उसके अंदर में क्या किया जाता है कि भाई सब पूरा चेंज, पूरा सिस्टम चेंज, जिस मर्जी को राजा बना दिया उसने, जिस मर्जी को अधिकार दे दिया, तो यहाँ पे पूरा जो होता है एक तरह से पूरा परिवर्तित हो जाता है और एक नया जनतंत्र के लिए रास्ता खुल जाता है। क्योंकि तानाशाही व्यवस्था के अंदर में ये नहीं देखा गया कि ये व्यक्ति को ही बनाना है, ठीक है। तानाशाही व्यवस्था में तो राजा तो अपना सत्ता को ग्रो करने के लिए जिस व्यक्ति का जो यूजफुल होगा उसको बनाएगा, जिसके पास काबिलियत होगा उसको बनाएगा, नॉर्मल था। तो वहाँ से जनतंत्र का रास्ता भी खुलकर आता है और सामने यहाँ पे बनता है, जनतंत्र का शुरुआत हो जाता है एक तरह से। पुरातन युग में कई राज्यों में प्रजातंत्र कायम हुआ, जिसमें सीओस सीओस और मेगरा आरंभिक जनतंत्र राज्य थे, ठीक है। जनतंत्र होता क्या है या प्रजातंत्र होता क्या है, इसको भी समझ के चलो। प्रजा मतलब एक तरह से लोकतंत्र व्यवस्था होती है ना, उसी को हम जनतंत्र या प्रजातंत्र बोलते हैं। प्रजा मतलब क्या होता है, लोग, और तंत्र मतलब व्यवस्था, लोगों की व्यवस्था। लोकतंत्र मतलब भी सेम चीज़, जहाँ पे लोगों की व्यवस्था। जनतंत्र मतलब भी सेम चीज़, जन मतलब लोग और तंत्र मतलब व्यवस्था। तो लोगों की व्यवस्था यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है, जो आज भारत के अंदर में जहाँ पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मतलब एक तरह से फ्रीडम मिलता है, अधिकार मिलते हैं, चीज़ें अपनी चीज़ें रखने का अधिकार मिलता है। तो इस तरह की व्यवस्था यहाँ पे शुरुआत हो जाती है। यूनान के अंदर में 600 ईसा पूर्व के आसपास में जनतांत्रिक संसाधनों का विकास होता है। जनतांत्रिक संसाधनों का विकास का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर लोगों के द्वारा चीज़ों को नियुक्त किया जा रहा था, चलाया जा रहा था, पूरा उसको संभाला जा रहा था, तो जनतांत्रिक व्यवस्था बोला जाता था, ठीक है। इससे पहले की जो व्यवस्था थी वो कुलीन तंत्रीय व्यवस्था के अंदर में आता था। कुलीन तंत्रीय व्यवस्था के अंदर में एक व्यक्ति के अधिकार में चीज़ें हैं, वो अपने हिसाब से अपनी चीज़ अपने लोगों को नियुक्त करता जा रहा है। पर जब लोकतांत्रिक व्यवस्था होता है तो वहाँ पर लोकतांत्रिक व्यवस्था या जनतांत्रिक व्यवस्था में क्या होता है कि लोगों के पास, जनता के पास अधिकार होता है कि वो किसको आगे बढ़ाना चाहता है, किसको राइट देना चाहता है। 2023 सभी है, इलेक्शन नहीं है अभी, नेता सब अपने मस्त मज़े में हैं। 2024 शुरू होगा, हर नेता जो आज आपसे सही से बात करने के लिए रेडी नहीं है, उसके पास आपके लिए टाइम नहीं है, ठीक है, वो इतना बिजी पर्सन है कि कुछ कहने की बात नहीं है, ठीक है। वो 2024 में जैसे इलेक्शन शुरू होगा ना, आपके गेट पे आके बहन जी मुझे वोट देना, वो करने वाला है। तो वहाँ पे क्या कि लोगों के पास वो अधिकार है कि वो किसको चुनने वाला है, क्या चीज़ है, किसको चुनेगा, वो चीज़ें यहाँ पे रहती हैं। तो यहाँ पे जनतांत्रिक संसाधनों का विकास माना जाता है या व्यवस्था का विकास माना जाता है, ठीक है। आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे पॉलिस शब्द का इस्तेमाल करना, यूनान के अंदर में पॉलिस शब्द का इस्तेमाल करना जिसने उन राजनीतिक स्वरूपों के लिए किया गया था जिनमें जनतान जनतंत्र के बीज छिपे थे। अब देखो, जनतंत्र की बात करते हो, लोकतंत्र की बात करते हो, तो वहाँ पर राजनीतिक स्वरूपों का भी आगाज़ हो जाता है। पॉलिस शब्द जो पॉलिटिक्स का बना है, आप अगर पढ़ोगे थोड़ा सा तो यूनान के अंदर में ही पॉलिटिक्स का जन्म हुआ। और पॉलिटिक्स जो, जिस पॉलिटिक्स जो वर्ड है, राजनीतिक जो वर्ड है, वो पॉलिस शब्द से बना है। इंग्लिश का जो पॉलिटिक्स वर्ड है वो पॉलिस शब्द से बना है, यूनान के पॉलिस शब्द से बना है, जिसका मतलब क्या होता है कि राजनीतिक स्वरूप में, राजनीतिक स्वरूप में किस प्रकार से भागीदारी या क्या चीज़ें, वो सारा मतलब निकल के आता है। और यहाँ पे जैसे ही आप जनतंत्र की बात करते हो तो वहाँ पे हम राजनीतिक की भी बात करते हैं, क्योंकि जनतंत्र के अंदर में एक व्यक्ति को हम अधिकार देना है। तो वो नेता सब आते हैं ना कि भैया ये चीज़ है वो चीज़ है, तो वो क्या है, पूरा जनतंत्र व्यवस्था के अंदर में वो चीज़ तो है कि जहाँ पे एक आम व्यक्ति के पास में अधिकार है कि उसको चुन सकता है। तो वहीं पर जब वो सामने से भी इंटरेक्शन होता है कि हाँ ये चीज़ें हम करेंगे, आपके लिए करेंगे, तो पूरा राजनीतिक स्वरूप ले लेता है। हम आपके लिए करेंगे, हम आपके लिए वो करेंगे, हम आपको फ्री में बिजली देंगे, हम आपको फ्री में पानी देंगे, हम आपको फ्री में बस सर्विस देंगे, बाद में आपकी पूरी जो शहर है उसको हम नरक बना देंगे। वो चीज़ें वहाँ पे किया जाता है, वहाँ पे वादा वादा किया जाता है और उसको फिर उस तरह से निभाया जाता है। सर ने बोला कि हम आपको बिजली पानी फ्री सब कुछ देंगे, बाद में आपके शहर की ऐसी नैया डुबोएंगे कि बाढ़ आएगा और आप डूब के मर जाओगे। तो ये चीज़ें भी चलने लगी। पूरा एकदम उन्होंने कहा, प्रॉमिस पूरा किया। उन्होंने बोला पूरे शहर को झील बना देंगे, झील एकदम दिखेगा, चारों तरफ नहर दिखेगा। उन्होंने प्रॉमिस को पूरा किया, ठीक है। तो किस तरीके से लोगों को मतलब एक जो पूरा ये आ, मतलब कन्वर्सेशन होता है एक राजनीतिक स्वरूप के बेस पे माना जाता है, ठीक है। समझने की कोशिश कीजिएगा, अगर कहीं पे कोई डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है, तो डायरेक्टली आप अपना क्वेश्चन भी रेज कर सकते हैं। आज का जो वीडियो है थोड़ा लंबा बनने वाला है। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि मैंने कोशिश किया कि एक ही पार्ट के अंदर में, जो ये सेकंड पार्ट है क्लास की युग का, इसमें जितने भी चारों क्वेश्चन है वो एक ही पार्ट के अंदर में कवर कर दूँ। जिसके अंदर में मैंने फर्स्ट पार्ट की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर सिर्फ मैंने एक ही क्वेश्चन को कवर करवाया था, बट जबकि इसके अंदर में चार क्वेश्चन कवर होने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आगे बात करूँ पॉलिस शब्द के बारे में, तो पॉलिस शब्द के अंदर में जनतंत्र के बीज छिपे हुए हैं। जनतंत्र मतलब जहाँ पे लोगों का अधिकार है, जहाँ पे लोगों का तंत्र व्यवस्था है, वो राजनीतिक से ही, पॉलिटिक्स से ही यहाँ पे संभव है। अगर पॉलिटिक्स की हम बात ही नहीं करेंगे, पॉलिटिक्स का वहाँ पे जिक्र ही नहीं होगा, पॉलिस व्यवस्था का वहाँ पे पॉलिटिक्स या राजनीतिक व्यवस्था का जिक्र नहीं होगा, तो वहाँ पे लोगों को अधिकार मिलने की बात ही नहीं होगी, जनतंत्र व्यवस्था का बात ही नहीं होगा। वहाँ पे अगर जनतंत्र व्यवस्था नहीं है, पॉलिटिक्स नहीं है, राजनीतिक नहीं है, तो वहाँ पे कौन सी व्यवस्था होगी, तो तानाशाही व्यवस्था होगी, ठीक है। क्लासिकी युग के प्रारंभ में यूनान और में एथेंस में सपाटा, यूनान और एथेंस जो सपाटा है, यूनान के एथेंस और सपाटा में दो प्रमुख राज्य थे जो पॉलिस रूप में उभरे, राजनीतिक रूप में उभरे, ठीक है। यहाँ पे पॉलिस का अर्थ है राजनीतिक से, ठीक है, समझ में रखना, याद रखना।
इस प्रकार राज्यों के बारे में ऐतिहासिक स्रोत भी कम मात्रा में मिलते हैं, ज़्यादातर स्रोत नहीं है जिसकी बेसिस पे आपको जानकारी मिल सके कि किस तरह की व्यवस्था रही होगी। एथेंस के बारे में अधिक जानकारी मिलते हैं, सपाटा के बारे में इस मुकाबले में कम जानकारी मिलते हैं, और कैरिथ और साइरस के बारे में, साइरे, साइरस के संबंध में इससे भी कम जानकारी मिलती है, ठीक है, जो महत्वपूर्ण जनतंत्र थे। क्षेत्रफल के हिसाब से पॉलिस एक छोटी राजनीतिक इकाई होती थी, इसकी संख्या कम होती थी। यदि पॉलिस का क्षेत्रफल बड़ा होता था तो यहाँ की जनसंख्या भी अधिक होती थी, जनतंत्र भी स्थापित नहीं हो सकता था। ये भी माना गया कि छोटी जो मतलब ये जो ट्रायल बेसिस पे चलाया गया था तो छोटे-छोटे व्यवस्था के अंदर में चलाया गया था। जब भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में, तो कई सारे बुक्स में जिक्र है कि जो लोग थे वहाँ पे, अंग्रेज हो या बाकी जो लोग थे, पूरी दुनिया के जो लोग थे, वो इस बात से हैरान थे, हैरान थे कि इतना बड़ा देश है, इतने बड़े सारे लोग हैं, इतनी बड़ी आबादी है, ये कह रहे हैं कि लोकतंत्र व्यवस्था लाएंगे, ठीक है, अपने आप ही आगे आगे उड़े जा रहे हैं, कभी ये कुछ बना रहे हैं, कभी कुछ बना रहे हैं, कभी लोकतंत्र बना रहे हैं, कभी कुछ बना रहे हैं, क्या चला पाएंगे देश को? सब यही शौक थे कि तुम्हारे बस का नहीं है। पर आज हमारा देश ऑलमोस्ट पिछहत्तर साल का होने वाला है, ठीक है, आज़ादी के बाद, और दुनिया में सबसे अच्छे तरीके से चलाया जा रहा है। यहाँ पे हर तरह की व्यवस्था सबसे सुपर्ब है, ठीक है, आप इसको मानो ना मानो, हर तरह की व्यवस्था है। लोकतंत्र अभी तक हमारा कायम है, ठीक है। कई बार क्षति पहुंचाने की कोशिश की जाती है, पर अभी भी हम खड़े हैं और खड़े रहेंगे। तो ये चीज़ें इस तरह की व्यवस्था में देखने के लिए मिल जाती है। चलिए हम आगे बात करते हैं नागरिक, नागरिकता की अवधारणा के बारे में। यूनान के अंदर में किस प्रकार की नागरिकता की अवधारणा थी, इसको ज़्यादा व्यापक रूप में नहीं देखा जाता है, सीमित आधार पर नागरिकता की व्यापक अवधारणा को देखा जाता है। केवल देसी और स्थानीय पॉलिस के ही निवासियों को नागरिक माना जाता था। जनतंत्र में रहने वाले आज़ाद लोगों को नागरिकता प्राप्त नहीं थी। महिलाओं को नागरिकता से वंचित रखा गया था। केवल वयस्क पुरुष को ही नागरिकता प्रदान की जाती थी। दूसरे लोग जो जिनके पास पोलिस मूल निवासी नहीं थे, इन लोगों, इन लोगों में वे लोग आते थे जो जीत कर पॉलिस में शामिल किया जाता तो उन्हें जीत कर या नागरिकता से पॉलिस में शामिल किया जाता था और उन्हें भी नागरिकता से वंचित किया जाता था। अगर मान लो कोई ऐसा मूल निवासी नहीं है यूनान का या कहीं और का है, तो उसको क्या किया जाता था, उन लोगों को भी बोलते थे कि चलो आपको जीत लिया, खरीद लिया गया एक तरह से दासों की तरह से, और उसको भी पॉलिस के अंदर में लाया जाता था, राजनीतिक व्यवस्था के अंदर में इंक्लूड किया जाता था, पर उन्हें नागरिकता नहीं दी जाती थी। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। नागरिकों को ही कुछ अधिकार प्राप्त होते थे, जैसे जमीन, सैनिक सेवा आदि, और केवल नागरिकों को ही हिस्सेदारी होती थी, ना गैर नागरिक की नहीं। यहाँ पे जो नागरिक होते थे वही इन सब में पार्टिसिपेट कर सकते थे, बाकियों को अधिकार नहीं होता था पार्टिसिपेट करने का। यूनानी राज्य के पास कई स्थानीय सेना, कोई स्थानीय सेना नहीं थी, ठीक है। इसी कारण से राज्य के पास में स्थायी सेना के रख रखाव के लिए पर्याप्त, मतलब इसका मेन कारण क्या था कि सब संसाधन उपलब्ध नहीं थे रख रखाव के लिए, जिसके कारण से कोई स्थायी सेना इन्होंने कभी बनाई नहीं, ठीक है। सभी आज़ाद वयस्क नागरिक को अनिवार्य तौर पर सैनिक सेवा करनी पड़ती थी। जो भी देश का व्यक्ति होता था जो आज़ाद है, ठीक है, वयस्क है, उसको देश की सैनिक सेवा करनी पड़ती थी। तो इसके का इस तरह से पूरा चलता था प्रोसेस।
यूनानी पॉलिस के नागरिकों की जो नाग, नागरिक की सभा में भाग लेते थे, जो भी यूनानी के यूनान के अंदर में जो राजनीतिक सभाएं होती थी, नागरिकों की सभाएं होती थी, तो उसमें नागरिक ही भाग लेते थे। इन्हें भी इन्हें ही मत देने का अधिकार होता था, जो पार्टिसिपेट करते थे उन्हें ही वोट देने देने का अधिकार होता था, नागरिकों को ही वोट देने का अधिकार होता था। ये नागरिक के कुछ मौलिक और मूलभूत अधिकार भी होते थे। इन्हें सभा में स्वयं उपस्थित होना पड़ता था। प्रत्येक नागरिक सभा में उपस्थित होता था। यह सभा शहर के केंद्र में खुली जगह पर आयोजित की जाती थी, जिसमें लोग अपने अधिकारों का उपयोग करते थे। सभा में सभी लोग उपस्थित होते थे। इसी कारण से इसका आकार बड़ा होता था। बार बार आयोजित करने के लिए आयोजित करने में कठिनाइयाँ का सामना करना पड़ता था। इसके फलस्वरूप आप देखोगे यहाँ पे तो बैठक का कारण क्या था, कुछ मुद्दों पे बहस हो पाती थी और वो लोग वहाँ पे मत देते थे। ज़्यादा मुद्दों पे बहस नहीं होती थी, कुछ ही मुद्दों पे बहस हुई जहाँ पे लोग अपना विचार रखते थे कि हाँ ये वाला टॉपिक सही है, इसके अंदर में चीज़ें होनी चाहिए, तो इस तरह से चीज़ें की जाती थी। कर्मियों के लिए परिषद के परिषद के पास अधिक अधिकार होते थे। जो वहाँ पे जो पूरा यहाँ कर्मी जो पूरा मैनेजमेंट कर रहे जो परिषद होता था उसके पास कुछ अधिकार अधिकार भी दिए जाते थे। परिषद की सभा बैठक आयोजित की जाती थी। परिषद एक शक्तिशाली निकाय होता था। कई मामलों में सदस्यता पर सदस्यता पर भूमि भू भूमि अभिजात वर्ग का अधिकार होता था। जैसे आप बात करोगे तो ये जो इसको पूरा सभा कब करवाना है, कैसे करवाना है, तो उसके लिए एक परिषद की नियुक्ति की जाती थी। परिषद के पास कुछ अधिकार भी दिए जाते थे और इसके अंदर में कई बार तो ये देखा गया जो अभिजात वर्ग होता था उसका यहाँ पे पूरी तरह से कब्जा होता था उसके सदस्यताओं पर, वहाँ पे उनका अधिकार होता था भूमि अभिजात वर्गों का। परंतु एथेंस के अंदर में 500 ईसा पूर्व के आसपास में अगर आप देखोगे तो परिषद परिषद में जनता की भागीदारी होना शुरू हो चुकी थी। पहले तक तो यहाँ पे जो बड़ा अभिजात वर्ग था उसका सिर्फ अधिकार होता था, पर यहाँ पे एथेंस के अंदर में 500 ईसा पूर्व के अंदर में जनता की भागीदारी भी शुरू हो जाती है। सोलोन ने एथेंस के नागरिकों को चार वर्गों में बांट दिया था। जो सोलोन थे जिनकी नियुक्ति पंच के तौर पे की गई थी, उसके उनके द्वारा क्या किया गया कि जो एथेंस के नागरिक थे उनको चार भागों में बांटा गया। नागरिकों की संपत्ति या धर्म के आधार पर उनका वर्गीकरण किया गया था। जो भी उनकी संपत्ति है, जो भी उनका धर्म है, उसके आधार पर उसको वर्गीकृत किया गया। उच्च वर्ग को पेटाकोसी आमोदिनियन कहा जाता था, ठीक है, तो ये नाम है पेटाकोसी ओमोदिमीन, पेटाकोसी ओमोदिमीन कहा जाता था, ठीक है। थोड़ा सा नाम याद रखना है क्योंकि जब एग्जाम में आप यूज़ करोगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। मैं क्या करता था इन नामों के लिए, मैं अपने हाथ पे लिख के रखता था और जब मैं एग्ज़ाम के लिए जाता था तो मैं रटता हुआ जाता था कि ये नाम है, यहाँ पे इसको इस तरीके से रिलेट करना है, ठीक है। तो ये नाम आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। इस वर्ग के पास इतनी भूमि अवश्य होती थी जिससे वो कम से कम 500 मेदिनियाई गेहूँ इकाई में गेहूँ या इसके बराबर का वाइन या तेल निकाल निकाला जा सकता था। देखो यहाँ पे ना जब जो सो, सोलोन थे उन्होंने क्या किया कि जो सपा एथेंस के जो नागरिक थे उनको चार भागों में बांटा, संपत्ति और धर्म के आधार पर। तो संपत्ति के आधार पर बांटते समय उन्होंने क्या किया, जो सबसे उच्च वर्ग था उन्होंने ये बोला कि अगर आपके पास कम से कम इतनी ज़मीन होनी चाहिए, 500 ज़मीन होनी चाहिए और उसके अंदर में गेहूँ, ठीक है, 500 मेदनियाई गेहूँ या फिर इसके बराबर वाइन, शराब या तेल निकाला जाना चाहिए, ठीक है, जो भी है ज़मीन से उतना मतलब हो सके आप इतना आपके पास सामान होना चाहिए, तब आप इस वर्ग के अंदर में बिलोंग करोगे। इसके बाद के जो नागरिक होते थे इनके पास इतनी भूमि होनी चाहिए, जो सेकंड वाला आता था 300 मेदिनियाई पैदावार हो उसके पास में 300 मेदी मनोई पर पैदावार यहाँ पे होना चाहिए, मतलब 300 टन 300 कुंटल जो भी बोल यहाँ पे उसका मतलब बनता होगा वो इतना पैदावार होना पैदावार होना चाहिए। तीसरे वर्ग के अंदर में जगु जयुगताई जयुग तीसरे वर्ग को जयुगताई कहा जाता था, जिसके अंदर में 200 मेदी मोमोई इकाई पैदावार होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये रहता है। तो तीन वर्गों के अंदर में बांटा गया, यहाँ पे टोटल चार वर्ग थे तो तीन वर्ग के अंदर में आ गया। चौथा वर्ग जो होता था, ठीक है, यहाँ पे उसके लिए एक यहाँ पे तीसरा वर्ग हो गया, चौथा वर्ग हो गया, हाँ ठीक है। तो ये इस तरह से यहाँ पे किया गया। मतलब ना देखो ये एथेंस के अंदर में संपत्ति के आधार पर बांटते समय क्या कहा गया कि आपके पास इतनी जमीन, इतना पैदावार, तेल, वाइन कुछ ऐसा होना चाहिए। सेकंड क्लास के लिए भी इतना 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 होगा, तो आपका जो संपत्ति है उसके आधार पर आपका वर्गीकृत किया गया है, उसी के आधार पर आपको आधार अधिकार भी दिया जाएगा, ठीक है। 510 में हिप हिपियस जो था, हिपियस जब आता है तो उसको हटा दिया जाता है 510 के अंदर में। हिपियस को हटाने के बाद 431 से लेकर 404 ईसा पूर्व के बीच में एथेंस और स्पार्टा के बीच में लड़ाई होती है और यूनान के सबसे महान दो राज्य थे एथेंस और स्पार्टा, जिसे पोलोपाई पोलोपाइनियासाई युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। पोलो पानी सयाई के पोलो पान, पानी सयाई के नाम के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। सौ वर्षों में एथेंस के अंदर में जनतांत्रिक ढांचे का तेजी से विकास हुआ। इसके विकास में क्लिंथेंस ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। एथेंस के नागरिक परंपरागत रूप से चार आयोनियाई कबीलों में विभक्त थे, चार आयोनियाई कबीलों के अंदर में बटे हुए थे। उनके पास कबीलों या वंश के वंश का पता चलता था, जिससे मूलभूत एक्टाटा से आए हुए थे। ये सारा ना उनके कबीलों से रिलेटेड यहाँ पे पॉइंट्स में बता रहा हूँ कि किस तरीके की उनकी नागरिक व्यवस्था थी, नागरिक किस प्रकार के लोग थे, वो बता रहा हूँ मैं यहाँ पे। ज़्यादा कुछ खास है नहीं यहाँ पे। देम एक जो यहाँ पे आता है देम का टॉपिक कि देम क्या होता था। प्रत्येक नागरिक को किसी ना किसी देम के प्राथमिक सदस्य होना पड़ता था। एक तरह से मतलब एक संस्था होती थी देम, जिसके अंदर में हर एक नागरिक को उसका पार्ट बनना पड़ता था, ठीक है। टोटल कुल कुल एक सौ उनचालीस देम हुआ करते थे और इनकी संख्या धीरे धीरे आगे करके बढ़ती गई। एथेंस के अंदर में पुलिस और राजनीतिक उद्देश्य को विभाजित किया गया था और यह सबसे छोटी भौगोलिक इकाई हुआ करती थी। मतलब एक तरह से राजनीतिक इकाई बनाई गई थी जिसके अंदर में हर एक नागरिक को उसके अंदर में पार्टिसिपेट करना पड़ता था। अलग अलग देम बनाए जाते थे कि ये चीज़ें इसका है, ठीक है। जैसे आप भारत के अंदर में देखोगे तो कई तरह की संस्थाएं हैं, कोई आरएसएस है, कोई हिंदू विश्व परिषद है, तो उसके अंदर में लोग पार्टिसिपेट करते हैं कि मैं इस वाले संस्था से जुड़ा हूँ, आप उस वाले संस्था से जुड़े हो। तो उसी तरीके से एक तरह से यहाँ पे पॉलिस की एक संस्थागत बनाया गया था, प्राथमिक सदस्यता बनाई जाती थी, जिस एक तरह से भौगोलिक इकाई के तौर पर वो कार्य करता था, उसके अंदर में वो जुड़ा जाते थे लोग और वहाँ पे उनके अधिकारों उसके चीज़ों के बारे में बात किया जाता था, तो उनको देम के तौर पर जाना जाता था कि वो देम है, ठीक है। तो यहाँ पे देम करके कई बार टिप्पणी लिखने वाले क्वेश्चन आते हैं तो उसको भी आपको याद रखना है। आगे मैं बात करूँ, थोड़ा सा और बच जाता है आपका, यहाँ पे थोड़ा सा हम कवर करें इसको फटाफट। तो यूनानी सभ्यता में दास मजदूर दास मजदूर की जो अर्थव्यवस्था थी वो महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है इसके अंदर में। मिस्र, मेसोपोटामिया, फारस, हिप्स फारस, हिप्ती जैसे प्राचीन सभ्यताओं से दास मजदूरों का प्रमाण मिलता है। यूनान में उत्पादन में उत्पादन के लिए पहली बार दास मजदूरों का व्यापक तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। युद्ध बंदियों को दास बनाया जाता है, जिसके बाद जो ऋण नहीं चुका पाता उनको दास बनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे महिलाओं को भी दास बनाया जाने लगा। दास खनन, हस्तशिल्प, कृषि कार्य में प्रयोग में लाए जाते थे, ठीक है। दास को संपत्ति के तौर पर रखा जाता था, इन्हें समीप के बाजारों से खरीदा या बेचा जा सकता था, ठीक है। ये चीज़ें भी रहती हैं। साथ साथ में अगर आप बात करो यूनान के अंदर में दार्शनिकों का जो पक्ष था वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। दार्शनिकों के अंदर में थेल्स, एनी एकेडमिस, एमिंजियंस, पाइथागोरस, हेरोडोटस, सुकरात, प्लेटो जैसे, अरस्तु जैसे लोग यहाँ पे रहते हैं। देखो यहाँ पे ना मैं बार बार एक चीज़ बोलूँगा कि यहाँ पे जो नाम है वो थोड़े से ना आप अगर आराम से शांति से बैठकर पढ़ोगे तो अच्छे से पढ़ सकते हो, बट अगर आप फ्लो में पढ़ा रहे हो तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है और मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, तो थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा, बार बार मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। कई बार स्टूडेंट्स यहाँ पे बोल रहे थे कि सर आप नाम नहीं ले पा रहे हैं, चीज़ें हैं, तो उन चीज़ों को आप बोलना बहुत आसान होता है कि आप ये नहीं कर पा रहे, ये चीज़ नहीं हो पा रहा है, पर जब आप खुद उस कंडीशन में आकर बैठोगे तब आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ें होती हैं। सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है कि आप नॉन स्टॉप बोल रहे हो, विदाउट कट विदाउट एडिटिंग आपकी वीडियो पोस्ट होने वाली है, ठीक है। साथ में आप ऑलमोस्ट तीस चालीस मिनट की तीस चालीस मिनट नॉन स्टॉप बोल चुके हो और पता नहीं कितनी बार आपने एक वीडियो को बनाने के लिए रीटेक लिया होगा, कितनी बार आपने ट्राई किया होगा, ठीक है। तो वो जो टाइम लगता है ना, उसके बाद जो आपके गले की ऐसी तैसी हो जाती है, ठीक है, विदाउट एनी सामने से कोई ऐसा रिस्पॉन्स का उम्मीद भी नहीं रहता कि सामने वाले स्टूडेंट आपके लिए कुछ ऐसा करने वाले हैं, फिर भी उसके लिए करना तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, तो उसको भी समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। पहले से ही मैं बोल के चल रहा हूँ। यहाँ पे आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे दार्शनिकों वाला जो पॉइंट होता है वो इंपॉर्टेंट होता है कि किस तरीके से उनका रोल रहा। तो यहाँ पे देखोगे इतिहास दर्शन के अंदर में, गणित के अंदर में, चिकित्सा क्षेत्र के अंदर में महत्वपूर्ण योगदान दिया जाता है इन दार्शनिकों के द्वारा में। यूनान की जो परिस्थिति के कारण था, जो भी बौद्धिक विमर्श हुआ विमर्श हुआ, उसके अंदर में बहुत अधिक इनका महत्व रहता है कि किस प्रकार से इन्होंने आगे रखा, ठीक है। जो यहाँ पे चिंतन विचारधारा उत्पन्न हुई, आयोनियाई जो चिंतन विचारधारा उत्पन्न हुई, जिसका समय था छः सौ ईसा पूर्व का माना जाता है। यहाँ के पार्शनिक दो दार, जो यहाँ के प्रारंभिक दार्शनिक विचारधारा थी, ठीक है। विचारधारा की प्रकृति मूलभूत आधार तत्व जो वायु, जल, जमीन और उनसे चलने वाली शक्तियों के बीच में चर्चा का संबंध बनती है, ठीक है। पाइथागोरस जो था आत्मा पुनर्जन्म जन्म में विश्वास करते थे और उनका आत्मा पर सामंजस्य पर बल दिया।
हेरोडोटस इतिहास का पिता के तौर पर जाना जाता है, father of the history Herodotus को माना जाता है, क्योंकि उनके ज्ञान की शाखा के रूप में उसको पहचान की गई थी। हेरोडोटस ने इतिहास जैसे आमतौर पर तथ्यों पर कथाओं, मिथकों और किंवदंतियों का मिश्रण माना जाता है। वहाँ पे कथाओं के आधार पर हेरोडोटस को यहाँ पे इतिहास को बताते हुए देखा जाता है, उसके बारे में पता चलता है। कथा के तौर पर, मिथ्ये के, मिथ्य तथ्यों के तौर पर, मिथ्य मतलब झूठे तथ्यों के तौर पर भी उन्होंने एक्सप्लेन किया, उसके बारे में यहाँ पे पता चलता है। पर फिर भी यहाँ पे हेरोडोटस को फादर ऑफ द हिस्ट्री के नाम से जाना जाता है। इतिहास के तथ्यों की खोज करके, छानबीन करके, विश्वसनीयता के आधार पर उसको एक नया अर्थ के रूप में दिया जाता है और अर्थ बताया जाता है। सुकरात, प्लूटो, अरस्तु, क्लास्की यूनानी दर्शन के सर्वश्रेष्ठ चिंतक के तौर पे माने जाते हैं। यूनानी दर्शन के अगर चिंतक के पूछा जाए तो आप सुकरात, प्लूटो, अरस्तु, क्लास्की को बता सकते हो। सुकरात ने प्राकृतिक रूप से चिंतन के बजाय मानव अस्तित्व के रूप में चिंतन को अधिक बल दिया कि मानव अस्तित्व में चिंतन किस प्रकार से है। तो यहाँ पे दार्शनिकों वाला पॉइंट भी कवर हो जाता है। नॉर्मली इस यहाँ पे एक तरह से निष्कर्ष के तौर पे इसको हमने लेके चले हैं, जहाँ पे बताते हैं कि किस प्रकार से एक संघ का निर्माण होता है जिसको डैनियल लीग कहा जाता है, लोग किस प्रकार से एकजुट होते हैं, विदेशों पर आक्रमण मुकाबला करते हैं, किस प्रकार से फारस फारसी संगम राज्यों के बीच में संघर्ष होता है वो किस प्रकार से होता है, यूनानी राज्य विकास नहीं कर सका, ये किस प्रकार से अपवाद है, ये मैंने यहाँ पे बता रखा है आपको। तो मतलब एक तरह से निष्कर्ष है पूरा कि किस प्रकार से दास मजदूरों का पैमाना बढ़ने लगा, उत्पादन में किस तरह से बढ़ोतरी हुई, अर्थव्यवस्था के अंदर में क्या रोल रहा, किस प्रकार से विचार रखे गए, ठीक है, बौद्धिक क्षमता किस प्रकार से योगदान रहा, दार्शनिकों का क्या रोल रहा, ये सारा कुछ यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो एंड होता है। मैं बस रिक्वेस्ट आपसे यही करूँगा, जो भी व्यूवर्स देख रहे हैं, जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, रिक्वेस्ट मैं बस यही कर सकता हूँ कि वीडियो को बस आपको समझना है अच्छे तरीके से, ठीक है। जो भी मैं मेहनत कर रहा हूँ, जैसे मान लो तीस चालीस मिनट का ऑलमोस्ट वीडियो होगा या ज़्यादा का ही होगा, गले की ऐसी तैसी हो जाती है, तो उस मेहनत का ऐसा ना हो यार कि ना बस मतलब बुराई मिले। आप उसके लिए मेहनत करो। जब आप करते हो, थोड़ा सा पढ़ते हो, जब कमेंट में देखता हूँ ना कभी भी इन फ्यूचर अगर खोलता हूँ मैं कमेंट बॉक्स, कमेंट चेक करता हूँ, जब वहाँ पे बोलते हैं, बस स्टूडेंट बोलते हैं कि सर थैंक यू, मुझे ये चीज़ें समझ में आई, मैं बुक से नहीं पढ़ पा रहा था, मुझे ये चीज़ें समझ में आई, आपके जो नोट थे उसने मेरे बुक को ईजी बना दिया। आप बुक से पढ़ते हो ऑलमोस्ट बारह पेज में ये चैप्टर है, ठीक है, बारह पेज आप बैठ के पढ़ोगे, ठीक है, पर ये नोट्स अगर आप एक बार पढ़ते तो पूरी बुक आपकी क्लियर, क्योंकि बुक में से ही उठाया गया सारा कुछ, आपको कहीं अलग से नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें भी हैं और आपके एग्जाम के अंदर में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर में हर चीज़ अलग तरीके से बटा हुआ है कि ये चीज़ इतना है, ठीक है, तो वो आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल तरीके से आपको हेल्प करने वाला है एग्जाम के अंदर में। बस रिक्वेस्ट यहाँ पे यही करूँगा कि आप अपना प्यार दीजिए हमें, हमारे चैनल, दोनों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ पर आपको The E Nub पे आपको सारा जो भी आपके कंटेंट है कॉलेज से रिलेटेड वो मिलता जाएगा, आपके सारी क्लासेस होती जाएंगी और वहाँ पे नब इन्फॉर्मेशन पे आपकी जो कॉलेज की इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलता जाएगा। तो दोनों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर कोई भी और भी क्वेश्चन है जो आपके माइंड में है, जो समझ में नहीं आ रहा, कुछ और भी चीज़ें हैं, तो आप हमें अपने क्वेश्चन को रेज कर सकते हैं हमारे साथ में किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, हमेशा हम आपके लिए अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर हम अपना वीडियो एंड करेंगे। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.